प्रियाना में मंत्री मंडल का विस्तार हो गया है राजभवन में कारिकरम रखा गया गवर्नर मंडरू दतत्रे ने एक कैबिनेट और साथ राज मंत्रियों को पादयवं गोपने अता की शबत दिलाए आपको बता दे कि नायव सेनी ने बारा मार्च को हर्याना के मुख्य मंत्री के तौर पर शबत लिती तब उनके साथ पाँच अन्य मंत्रियों ने भी शबत ग्रहन की थी तो इस मंत्री मंडल को लेकर जो जानकारी हमारी तरफ से दी जा रही तो वो विलकुल सठीक बैठी और जिस तरह से हमने देखा कि एक कैबिनेट मंत्री और साथ अन्य राजमंत्रियों के अगर बात की जाए तो उनकी तरफ से शबत ली गई ये शबत ग्रहन समारो जो था वो काफी भवे रहा तस्विरे भी आपको दिखा देते हैं कि किस तरह से अलग-अलग मंत्रियों ने यहाँ पर शबत ली कमल गुपता अकेले ऐसे मंत्रिय रहे हैं जिनोंने कैबिनेट मंत्री के तौर पर शबत ली इसके लावा असीम गोयल, अभय यादा, महिपाल धंडा, सीमा त्रखा, संजय सिंग, सुभासुदा, विसंबर, वालमी की ये साथ राजमंत्री आपको नदर आ रहे होंगे तो और ग्राफिक्स के जरीए भी आपको दिखा देते हैं तो सबसे पहले नंबर पर कमल गुपता हैं जिनोंने कैबिनेट मंत्री के तौर पर शबत ली इसके वाद असीम गोयल, अभय यादब, महिपाल धंडा, सीमा त्रखा, संजय सिंग, सुभासुदा और विसंबर, वाल कैबिनेट विस्तार में आपको नजर आजाएंगे, इनमें सिर्फ एक पुरान चेहरा है, बाकी जो चेहरे हैं वो आपको नए चेहरे नजर आ रहे हैं, दॉक्टर कमल गुपता के अगर बात की जाए, क्योंकि इससे पहले भी वो कैबिनेट मंत्री थे, उस समय इनके बास शेहरे स्थाने निकाई विवाग था, और अब यह तक तो अब देखा जाए, क्योंकि बहुत जल्दे विवागों का बड़वारा भी हो जाएगा, तो तस्वीर और ज्यादा साफ हो जाएगा, लेकिन प्लाल के अगर बात करें, तो डॉक्टर कमल गुपता के अलावा, य जिनोंने श्वपत ली थी एगा ज्यादानम शद्धाम निश्चांच श्थयाँ श्यामी, एहम भारत से प्रभुताम अखंडतांच रक्षियतामी, एहम हर्याना राज्यस्ये मंत्री रूपेण वा, स्वेकरतव्यानाम शुद्धान्त करनेन शर्दापूर्वकम निर्वरेनम, करी व्याशिम, तथा भयम, पक्षिम, विन्वाइन, नायम करिश्यामी, अहम। डॉक्टर कमल गुप्ता, इस्वर साक्षिनम, मत्वा प्रतग्याम, करोईम, यत्य हर्याना राजस्य, मंत्री रुपेन, वा मम विचारार्थ, ये विश्य, अनितो भवश्यती, अथ्वा, विश्यम, उप्युक्तम, मंत्रिनम, समंधारी करन, या विहाय, परतक्ष रुपेन, ए परतक्ष रुपेन, विशेशान, ने सुयच्यामी, तथा, स्वकर्तव्यानाम, सम्यक, निर्विहनम, करिश्यामी, मैं, असीम गोईल नन्योडा, इश्वर की शब्त लेता हूँ, कि मैं विश्यामी, चद्धा और निश्टा रखूँगा, मैं भारत की प्रवता, और निश्टा रखूँगा, मैं हर्याना राज्या के राज्या मंत्री, सवतंतर प्रभार के रूप में, अपने करतव्यों का श्रद्धा पूर्वक और शुद्ध अंत्य करण से निर्वहन करूँगा, तथा मैं भै या पक्षपात, अनुराग या दोयेश के विना, सभी प्रकार के लोगों के रूप में और वीधी के अनुसार नियाए करूँगा, मैं असीम गोईलन नियुडा इश्वर की सब्त लेता हूँ, कि जो विशय हर्याना राज्या के रूप में जाएगा, अथ्वा मुझे ग्याथ हूँगा, व्यक्ति या व्यक्तियों तब के सिवाए जबकि ऐसे राज्या मंत्री सवतंतर प्रभार के रूप में, अपने कर्तवियों के सम्यक्ति करना अपेक्षित हो, मैं प्रत्यक्ष अथ्वा अप्रत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूँगा. मैं सबी प्रकार के लोगों के परती सविधान और विधी के अनुसार न्याय करूँगा। मैं पर्टेक्स रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूँगा। मैं महिपाल डहंडा इस्वर की सब्त लेता हूँ कि मैं विधी द्वारा स्थापित भारत के सविधान के परती सची सर्दा और निष्ठा रखूँगा। मैं भारत की परभुता और अखंडता अक्सुन रखूँगा। मैं हर्याना राज्ये के राज्ये मंतरी सवतंतर परवार के रूप में अपने कर्तव्यों का सर्दा पुर्वक और सुद्ध अंतकरण से निर्वहन करूँगा। तथा मैं भै या पक्सपात, अनुराग या दवेश के बिना सभी परकार के लोगों के परति सविधान और वीधी के अनुसार नयाय करूँगा। मैं मैं इपाल ढंडा इस्वर की सब्त लेता हूँ कि जो विशे हर्याना रज्य के राज्य मंत्री सवतंतर परवार के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी वैक्ति या वैक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे राज् के शम्यक निर्वायन के लिए ऐसा करना पेक्सित हो मैं पर्तेक्स अथ्वाय पर्तेक्स रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूँगा मन मैं सीमात रिखा इश्वर की शपत लेती हूँ कि मैं विदी द्वारस्थापित भारत के समविधान के प्रती सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगी मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अक्षुन रखूंगी मैं हर्यानया राज्ये के राज्ये मंत्री स्वतंत्र प्रभार के रूप में अपने कर्तव्यों का श्रद्धा पूर्वक और शुत अंते करंड से निर्वहन करूंगी तथा मैं भै या पक्षपात, अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सम्विधान और विधी के अनुसार न्याय करूंगी मैं सीमा त्रिखा इश्वर के शपत लेती हूँ कि जो विशे हर्यानर राज्ये के राज्ये मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब तक के सिवाए जबकि ऐसे राज्यमंत्री के रूप में प्रत्यक्ष अथ्वा अप्रत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूँगी मैं संजे सूरज पाल सिंग इस वर की सपत लेता हूँ कि मैं विदी द्वारा स्ताबिद भारत के सेंविदान के प्रती सच्ची सरदा और निश्टा रखूँगा मैं भारत की प्रभूता युमा खनता अक्षन रखूँगा मैं हर्याना राजे के राजे मंतरी सवतंदर परभार के रूप में आपने करतबों का सदा पूर्व के वमसुद अंत्रकरंड से निर्वेन करूँगा तथा मैं भै या पक्षपात अनुरा या देश के बिना सभी परकार के लोगों के प्रती संविधान और विधी के अनुसार नियाए करूँगा मैं संजे सूरज पाल सेंग इस वर की सबत लेता हूँ कि जो विषय हर्यान राजे के राजे मंतरी सोतंतर परभार के रूप में मेरे विचार के लिए लाए जाएगा अथवा मुझे या थोगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाय जबकी ऐसे राजे मंतरी सोतंतर परभार के रूप में अपने खर्तवों के सम्यक निर्वेन के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो, मैं प्रतख्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूँगा। सच्छी शर्दा और निष्टा रखोंगा। मैं भारती प्रवता और खनता अक्षुन रखोंगा। अपने खर्तवें से निवान करूँगा। तता मैं भेय या पक्षपात, अनुरावी या दिवेश के मिनना सभी पकार के लोगों के पती सर्दान और विधी के उनसार नय करूँगा। मैं शुबाशुदा इश्वर के शपन लेता हूं कि जो विशे अजान के लिए अत्र मुझे ग्याद होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब करूँगा। सुन्तरप्राव के रूम में अपने कृतवियों के लिए ऐसा करना पर करूँगा। शुब से सुचति या प्रकट नहीं करूँगा। मैं विशंबर वालमी की इश्वर की सफत लेता हूं कि मैं विधी द्वारा स्थाफित भारत के सिविधान के परति सच्ची सर्धा और निष्टा रखूँगा। मैं भारत की परभूता और अखंड़। मैं हर्याना राज्य के राज्य मंत्री अपने करतोयों का सर्धा पूर्वक और सुध्ध अंतकर्ण से निर्वहन करूँगा। तथा मैं भाया, पक्सपात, अनुराग या द्वेश के बिना सभी परकार के लोगों के परति सभीधान और विधी के अनुसार नय करूँगा। मैं भी संबरवाल में की इस्वर की सपत लेता हूँ की जो विशे हर्याना राज्य के राज्य मंत्री सवतंतर परभार के रूप में मेरे विचार के लिए ला जाएगा, अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी वक्ती या वक्तियों को तब के शिवाए जबकि ऐसे राज् सुचित या परगट नहीं करूँगा इसको फ्रेश करो, फ्रेश कर दिया फ्रेश करने के बाद कोई नया विभाग मिलता है, उसमें किस प्रकार से जिम्मवारी निवाएगा? अब ही तक आपका अनुभाव क्या कहता है? अब बहुत अच्छा है, अर्बन लोकल बोडी मनिस्टर था, अब मुझे पता नहीं कि किसका हूँ, अर्बन लोकल बोडी में हमने बहुत काम किया है अगर वही जिम्मेदारी फिर से दुबारा मिलती है, तो कोई बहुत बैदर प्लारी मिले, हम तो नटबोल्ट हैं, जहां मानी मुख्यमंतरी जी और संक्टन, जहां हमें कसे काम कस जाएगे शुक्रिया सर बाचीत करने के लिए बिलकुल देखे, नटबोल्ट हैं, और जहां मुख्यमंतरी साब कसना चाहेंगे, हम वही फिट हो जाएगे, इस प्रकार की बात कैबिनेट मिनिस्टर कबल सुभाज सुधा इस वक्त हमारे साथ हैं, सर बड़ी जिम्मेदारी आपको मिली है, मिनिस्टर आफ स्टेट का सवदंतर पर भार मिला है, कैसे देखते हैं, सर? देखे, सर बत्तों तो मैं प्रामतर निंदर मोधी जी का, राष्टे दर्ख स्री जेपी नड़ा जी का, पुरू में मारे मुख्या मंतरी रियादी मुनोरलाज जी का, आदनी मुख्या मंतरी अपना नैव सिंग स्यानी जी का, और पूरे स्गंटन का धन्यावाद करता हू साथ में कुशेतर की जन्ता का, जिनकी वजह से बाब बार हम उस्टर कमेटी के हम महर बने और उसके साथ दो वारी विजायक बनाया, सबसे पहले तो मिनका भी धन्यावाद करनेगा, इनके शीरवाद के बिना कुशी नहीं हो सकता है, यह सबसे बड़ा किरपा, शीरी मेरे मिलेगी उसको हम इमानदारी से नभाएगे परिवार के साथ-साथ तमाम समर्थक खुश नज़र आ रहे हैं साथ-साथ आपके बेटें साथ हैं बहुक नज़र आए किस प्रकार से देखते हैं यह बहुक होने करा बाइफ पोरा प्रवार मेरी वाइफ भी पूरा फिरवार मेरी वाइफ भी पूरा खर्च == कर रुद्य हुआ कर दो सब सठ गर जब भी द शीनिक शॉटीं ऊनकी परवाना करके फिर चोटी हो तो से प्रवार करके तो मेरे cerv Пр terrorist कर कारी किया कर मं के एंदर को यह कि हमारे पताईजी ने इतने वस्ट सख़श किया और आज हमें ये राजा मंतरी का जो दर्जा मिला है ये प्रमातुबा की किरप है और इस पर भावू तो होना मनता ही है चंडी गड़ा आप रहते हैं पीछे बेटा तमाम काम काज को सम्वालता है एक वज़ा ये भी मानते ह साथ रहता है तमाम कामों को देखता है तो शबत लेने वारे साथ राजमंत्रियों में अभे यादब भी शामिल रहे उनसे भी हमने खास पाचीत की है सरकार की रहेंगी वही हमारी प्रात्म का रहे आईएस रहे हैं सर आप लगातार काम किया है हलके में उसका कोई फायदा आप कुमंत्री बनने के बाद कोई मिलेगा या फिर केंदर की जो योजना है उनको लाने में कितना सफल हो पाएंगे साथ आदमी सारी जिन्दि की शीक्ता रहता है मैंने भी जितना अब तक शीख है वह उसका प्रियों करता है। और शौपत लेने वालों में महिपाल ढानडा भी शामिल रहे हैं महिपाल ढानडा ने बताया कि किस तरह से वो आगे काम करेंगा और साथ ही उन्होंने सरकार का अभार भी प्रकट किया महिपाल ढानडा इस वक्त हमारे साथ मौजुद है सार मिनिस्टर आफ स्टेट का सफदंतर पर बाहर मिला है साड़े नो साल अपने विदायक के तोर पर भारतिय जंता पाटी के साथ काम क्या है अब क्या कुछ रहेगा किस प्रकार से रूप रेखा रहेगी आपके काम का रूप रेखा सरकारों की होती है इंडिविजल किसी भी वैक्ति की रूप रेखा नहीं होती सरकार में जो काम मिलेगा जो जिम्मेवारी मिलेगा उस जिम्मेवारी का निर्वायन करना उस जिम्मेवारी के जरीए कुछ अगर खास बदलाव करने के आव सकता होती है या समाज के अंदर या जनता में अगर किसी चीज की ऐसी आउ सकता है कि जो वाक्य में और सभावी कुलूप से होनी चाहिए उसके लिए अपना विचार देते हुए जो जो चीजे भी हमारे करने लायक होंगी उन कारियों को करते हुए हम लोग जनता की सेवा कर सके इसी भाव के साथ हम लोग अगला अपना जो समय बचा उसको पूरा करें किस प्रकार से अभी तक आपने आकलन की होगा परदेश में कौन सा ऐसा काम है जो प्रार्थमिक्ता के आदार पर आप करना चाहेंगे सर्थ देखिए कोई इस तरह का खड़े-खड़े मुद्धा नहीं होता है कि दो मिनिट पहले सबतल और तीन मिनिट बाद आपको कोन सी ऐसी प्रार्थमिक्ता सोची है जैनुवन बात यह कि भी समस्याइं कब किस वक्त और किस तरह की होती है उस पर डिपेंड करता है वो समस्या जब आती है उसके एक रीजन डूंडने पड़ते हैं रीजन डूंड के ही आप लोग को कारण डूंड के ही आप उसका निग्राकन करते हैं जो भी कुछ बेश्ट से बेश्ट करने के लिए होगा हम लोग हर काम को ठीक से करते हुए अपना 100% देंगे तो इस मंत्रि मंडल विस्तार में यह यूं कहें कि नायज सिंग सेनी की जो टीम है उसमें एक मात्र जो महिला विधायक जो की राजमंत्र के तौर पर वो शपत लेती नजर आई वो रही सीमात रखा उनसे भी खास बात्चीत की है सुनते हैं कि अब के में शामिल हैं बड़ी जिम्हेदारी में लिए मैं पार्टी के शीष नेत्रित्र का अपने हर्याना के सभी लोग जिनोंने मिल करके एक फैसला लिया और नया सिस्टम्स बनाया हर्याना के लिए उनका दिल की गहराईं से धन्यवाद करती हूँ और साथ-साथ हमाम जिनोंने सही योग दिया मुझे हमारे अगर मैं बाद शुरू करूंगी तो मेरी आवाज जो आधरनिया मनोहरलाल जी से शुरू होती है उसके बाद में हमारे आधरनिया नाइव सैनी जी जो अब वर्तमान में मुख्य मंत्री हैं मेरे संसद बड़े भाई चौदरी क परकार से समालते हुने प्राइब मैं क्या प्राथिमिकता रहेगी पता चलेगा भी तो अब समय जाएगा कि कहां किसको क्या और कैसे जो होगा सब दर्रसल भाजबा की तो एक सबसे बड़ी रीती यह से सारी बीज़पी में सबसे बड़ा जो पॉट्फोलिय वह कारे करता और वो कारे करता के नाते वो कहीं पर सड़क से लेकर उपर तक कहीं तक भी हमारे से सेवा कराने हम तही है। पिता से भी कफी कुछ हिनोंने सीखा है तो इस तरह से आपको बता दे यहां तक का इनका सियासी सफर रहा है। जब यह पूरी टीम शवपत ले रही थी तो उसमें असीम गोयल का नाम हमने पहले ही आपको बता दिया था हर्याणा नियूज के जरीए कि ये भी आज इस टीम में शामिल होने जा रही है। तो हर्याणा के नए मुख्यमंत्री नायव सेनी के शवपत ग्रहन के बाद साथ दिन बात कि अगर बात की जाए तो इस मंत्री मंडल का भी विस्तार कर दिया गया। मुख्यमंत्री नायव सेनी ने अपने मंत्री मंडल में आठ मंत्रियों को शामिल किया है। मुष्कस में इतना ही आप बने रही है। हर्याणा नूस के साथ नमसकार। मुष्कस में इतना ही है। मुष्कस में इतना ही है।